हाँ जी, <clears throat> गुड मॉर्निंग सर। फिर से टेस्ट पेपर। तो सर जी आज टेस्ट नहीं है, टेस्ट कैंसिल। टेस्ट इसलिए कैंसिल, सबसे पहली वजह समझ लेना, दो वजह है। पहली वजह, कुछ बच्चों के बार बार मैसेज आए कि सर प्लीज़ इस टेस्ट को पोस्टपोन कर दीजिए, उनका किसी ऑफलाइन सेंटर में ऑलरेडी एफआर वगैरह का टेस्ट है संडे को, तो प्लीज़ आप कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। दूसरा है, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको मैंने आंसर शीट नहीं पहुंचाया है चेक करके, तो वो भी मेरा प्रोसेस जारी है, इस वीक में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तीसरा, कुछ बच्चों का चार्ट्स और उसका चार्ट्स चाहिए था, फॉर्मूला शीट चाहिए था और समराई समरी चाहिए था चैप्टर का, तो मेरा ये सोचना इस वीक हो जाएगा, लेकिन मैं आपको सिर्फ चार्ट्स नहीं दूंगा, मैं समझाऊंगा। इट मीन्स जो चार्ट का रिवीजन करने में आपको पंद्रह मिनट लगेगा वो मैं पाँच मिनट में ख़त्म कर दूंगा, तो विथ वीडियो दूंगा तो ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। इस वीक वो भी काम हो जाएगा। आ, ये जो वीडियो है ये बहुत काम का है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसकी वजह सुनो, जब मैंने पेपर चेक किया होश उड़ गए मेरे, पता नहीं बच्चों का क्या है मेरे, और कुछ चीज़ें सीखने को मिला, अनुभव। इट मीन्स आपको जो स्कोरिंग होने वाला है या एग्जाम में जो आपको नंबर मिलने वाले हैं, कहीं ना कहीं काम आ जाएगा। अब मैं जो बोलने वाला हूँ, तो आपसे अनुरोध है कि आराम से सुनना। मैं जो बोलने वाला हूँ पाँच ही मिनट लूँगा, ज़्यादा नहीं लूँगा। और सुनो, और Discussion भी करूँगा कि किन बच्चों ने क्या किया। आ, पहले जो टेस्ट पेपर है उस पर Discussion होगा अभी, उसका जो सजेस्टेड आंसर है, हालांकि मैं वन वीक पहले ही दे चुका हूं, पर कुछ बच्चों को अभी भी नहीं मिला, तो उसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं सजेस्टेड आंसर टेस्ट नंबर वन का, फॉरेक्स वाले टेस्ट का। ठीक है सर, सुनाइए क्या अनुभव मिला आपको। पहला अनुभव, बहुत सारे बच्चों ने, समझना आपसे भी ये गलतियां हो सकती है एग्जाम। पहले फोर ए कर लिया, ए बी सी तीन पार्ट है, पहले फोर ए कर लिया, फिर थ्री बी कर लिया, फिर टू ए कर लिया, फिर वन सी कर लिया। बहुत अच्छा किया, करना भी चाहिए भाई, जो आता है पहले करो। लेकिन एक दिक्कत है, जो पेपर चेक करता है वो इरिटेट हो जाता है यार, टू सी टू सी देखेगा, फिर थ्री बी कर लिया, फिर थ्री बी देखेगा, फिर वन ए कर लिया, भाई साहब। और उस इरिटेशन की वजह से आप अच्छा लिखते हो, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लिखते हो, पर वो जो आप सीक्वेंस में इधर उधर इधर उधर जबरदस्त ढंग से करते हो ना, थोड़ा तो मेंटेन करो। बी के बाद सी कर लो कम से कम, टू ए के बाद टू बी कर लीजिए, सी नहीं बनता चलो सी बाद में, पर वो जो आपने इधर उधर किया उसकी वजह से थोड़ा सा इरिटेशन होता और उसकी वजह से हो सकता है आपको मार्क्स कम मिले। आप अच्छा लिख रहे हो, पर हो सकता है कि पेपर चेक करने वाले को थोड़ी सी दिक्कत हो।
हालाँकि जो आता है वो पहले करना चाहिए, पर मेरी रिक्वेस्ट है कि कोशिश करना कम से कम कि एक सीक्वेंस में क्वेश्चन हो, एक के बाद बी कर ले, उसी क्वेश्चन का सी पार्ट कर ले, दिक्कत नहीं होती, ठीक है। हालाँकि पेपर चेक हो जाता, कुछ लोगों का कहना नहीं नहीं सर ए के बाद बी करेंगे तभी चेक होगा, नहीं तो नहीं, ऐसा नहीं, पेपर तो चेक हो जाता, पर कोशिश करना भाई, प्लीज कोशिश करना। एक गलतियाँ लगभग सभी बच्चों से ये गलतियाँ हुई है, ठीक है। दूसरा, जो पहला Test Paper था उसमें मैंने, मैंने कुछ क्वेश्चंस सीएमए का दे दिया था, सीएमए कुछ क्वेश्चंस मैंने एक आध क्वेश्चन, हालाँकि इजी थे, ऐसा कुछ नहीं था कॉन्सेप्ट में। सीएस प्रोफेशनल में पहले एफटीएफएम चलता था, उसका एक आध क्वेश्चन उठाकर डाल दिया था। एक्चुअली मैं देखना चाहता था कि बच्चे क्या बाहर का क्वेश्चन झेल पाएगी कि नहीं झेल पाएगी। कॉन्सेप्ट से अच्छे तो झेल पाओगे, अगर क्वेश्चन रट्टा मार रखा कि यार इंस्टीट्यूट ने जो क्वेश्चन दिया बस उतना ही करेंगे तो खेल खत्म हो जाएगा। और वाकई मेरे भी होश उड़ गए। आप लोगों में हाँ, कुछ बच्चे, कुछ बच्चों ने किया होगा, पर मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट बाहर का क्वेश्चन संभाल नहीं पा रहे, नहीं संभाल पा रहे। It means अगर जो पहले इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है वो आ गया तो आ गया, फिगर चेंज करके दे दिया तो भी कर लेंगे, लेकिन अगर बाहर का कोई क्वेश्चन, नया क्वेश्चन उठाकर डाल दिया तो दिक्कत है सर। वहां उस एरिए में हम लोगों को मेहनत करनी है, वहां प्रॉब्लम हो रही है। ये दूसरी चीज मैंने बताया आपको। पहली चीज सीक्वेंस मेंटेन करना, दूसरी चीज बाहर का क्वेश्चन को हैंडल कैसे करें, जो क्वेश्चन पहले कभी देखा नहीं है उसके लिए तो एक ही तरीका बचा है कि मैं आपके टेस्ट लूं, जबरदस्त लूं और मैं आपका लेवल चेक करूं, मैं दे, देखूं कि यार आप किस तरह से मैंने जो बाहर का जो क्वेश्चन आता है ना, जो हमारे इंस्टीट्यूट, उसको किस तरह से मैनेज कर पा रहे हो। हालाँकि कॉन्सेप्ट वही रहेंगे जो आपको पढ़ाए गए, पर क्वेश्चन वो नहीं रहेगा, क्वेश्चन थोड़ा घुमा कर रहेगा, ठीक ठीक है। तो आप मुझे अभी तो पहले टेस्ट के हर एक क्वेश्चन में थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेता हूं कि बच्चों से क्या गलतियां हुई हैं। आ, देखोगे तो काम आएगा, नहीं देखोगे तो आपकी मर्जी है, पर बाकायदा देख लीजिए, मैं बताऊंगा कि कहाँ कहाँ गलतियां हुई है और मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट से जो गलती हुई ना वही बताऊंगा। बाकी मैं Discussion नहीं करूंगा कि यार आपसे कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, उस पर मैं चर्चा नहीं करूं। क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है सर। सर इस क्वेश्चन में बच्चों ने क्या गलती, इस क्वेश्चन को बच्चे जो है ना आ, शायद छू ही नहीं पाए लास्ट तक, जो इफेक्टिव एक आध दो, एक दो बच्चे जिन्होंने किया है। बाकी ये क्वेश्चन कहां से उठाया था, ये क्वेश्चन मैंने सीएमए से उठाया था और ये इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे हैं हमारे इंस्टीट्यूट के है। मैं तो क्वेश्चन नंबर भी बता दूंगा कि कौन सा क्वेश्चन नंबर, पर इस क्वेश्चन को बच्चे कर ही नहीं पाए, एक दो स्टूडेंट ने ही किया। इफेक्टिव कॉस्ट निकालना था भाई, इफेक्टिव कॉस्ट, और बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं था। इस टाइप का क्वेश्चन है कमोडिटी वाला हमारा, फॉरेक्स में भी इस टाइप का क्वेश्चन है।
सर तो इसका सजेस्टेड वो मैं यहाँ क्वेश्चन Discussion करने नहीं आया, उसका तो मैंने सजेस्टेड आंसर दे रखा है, डाउट होगा तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन बी, अब वन बी का सुनना भाई, सुनना सुनना सुनना, ध्यान से सुनना बच्चों। क्वेश्चन सिंपल था, मनी मार्केट क्वेश्चन का था, ये मनी मार्केट कवर का क्वेश्चन था, और ये क्वेश्चन हमारे मॉड्यूल में है, इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में है क्वेश्चन। अब देखो इसमें दिक्कत क्या है इस क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन इसी टाइप का, हालाँकि उसमें करेंसी ऑप्शन भी डाला हुआ है, मैंने करेंसी ऑप्शन हटा कर दिया क्वेश्चन। तो अब इसमें दिक्कत क्या सुनना, दिक्कत यह है कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्चुअल में क्या है, मनी मार्केट कवर क्या होता है, ये सब Discussion नहीं कर रहा हूँ मैं, काम की चीज के लिए आपके पास आया हूँ। ये दिखा है 90 डेज डिपॉजिट रेट, एग्री, यस, और ये लिखा है 1.25% और ये लिखा है 2%, ठीक है। सर आपने हमें सिखाया है, चाहे कुछ लिखा हो चाहे कुछ ना लिखा हो, ये 2% पर एनम होता है, तो उस हिसाब से 90 डेज का रेट निकालेंगे। कॉन्सेप्चुअल सही है, पर आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में इस रेट को 90 डेज का रेट ले रखा। और मैंने जब ये क्वेश्चन करवाया हूँ आपको, उस समय भी मैंने कहा था कि अगर ये क्वेश्चन आएगा भाई कसम खा लो कि ये जो सिर्फ दो तीन ही क्वेश्चन है जिसमें आईसीएआई ने गलती किया है, गलती किया है, ये वैसे पर एनम होना चाहिए, तो 90 डेज का हम निकाल लेते हैं। लेकिन जब ये क्वेश्चन मैंने करवाया था इस टाइप का क्वेश्चन, तो मैंने आपसे कहा था प्लीज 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 अपना दिमाग मत चलाना, आईसीएआई ने जो किया है वो करना, और इसको 2% पर एनम नहीं है, 2% 90 डेज का रेट है। हालाँकि मैं गलत हूँ। तो सर एग्जाम में जो जिन्होंने पेपर दिया है उन्होंने कॉन्सेप्चुअल सही किया, इसको पर एनम माना है, इसको 90 डेज का नहीं माना। तो सर आपने इसको कितना नंबर दिया? जीरो। जीरो। दिल दुख रहा था जीरो देते वक्त, पर जीरो, क्योंकि भाई साहब मुझे पास करवाना है आपको, ये क्वेश्चन है, चेक करना और प्लीज। और सर जिन्होंने गलत लिया इसको 90 डेज, उसको पूरे 8 नंबर है। मैं क्या करूँ, मैं भूल गया हूँ कि मैं पढ़ाता हूँ, मैं भूल गया कि मुझे एसएफएम आता, मैं आईसीएआई ने मुझे अपॉइंट किया आपका पेपर चेक करने के लिए, मैं उसी हिसाब से पेपर चेक करूँगा जैसा इंस्टीट्यूट ने कहा है। That's it. मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चों को पेपर मिल गए होंगे और मुझे गाली भी दे रहे होंगे, पर मजबूर हूँ यार, ठीक है। और जिन बच्चों को नहीं मिला मिल जाएगी, प्लीज मैसेज मत करना। इस वीक दोनों टेस्ट पेपर के सजेस्टेड आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, सजेस्टेड में मिल जाएगा, ठीक है जी। इस वीक 100% और इस वीक चार्ट्स भी। सर तो बाकी टेस्ट पेपर, अब मेरा ये सोचना है कि मैं आपसे फुल फ्लेज टेस्ट पेपर लूँ, एक नहीं तीन चार टेस्ट पेपर लूँ। डेट डिसाइड करते हैं और इसी वीक लेना पड़ेगा, अगले वीक से तो आपको एग्जाम की तैयारी करनी है ना, इसी वीक तो सोचते समझ में नहीं आ रहा, सैटरडे ले संडे ले, एक बार मैं आपसे Discussion करूँगा इस मैटर पे, अलग से बात करूँगा, ठीक है। बात समझ में आई इस क्वेश्चन में क्या है? हाँ सर बात समझ में आ गई।
वन सी, वन सी में क्या गलतियां हुई? गलती कुछ नहीं, इतना आसान क्वेश्चन था ऐसे, पर एक्स्ट्रा दिमाग चल जाता है ना बच्चों का। जब लिखा है कि आपको एक साल में 360 दिन लेना है, क्यों 365 डेज ले रहे हो? मतलब यार जो कभी नहीं किया वो यहां करोगे एग्जाम में। 365 डेज क्यों ले रहे हो जब 360 लिखा है तो? वो तो हो सकता है मैंने किसी को नंबर दे दिया होगा, लेकिन सुनो सुनो जीरो नंबर मिलेगा, मैं आपको बता रहा हूं सीधी। जब 360 बोला तो 360 लीजिए। और इसमें भी, यहां भी पहला पॉइंट सही किया, दूसरा पॉइंट, पहले पॉइंट में 6 मंथ का इंटरेस्ट, दूसरे पॉइंट में 181 डेज का इंटरेस्ट, राइट। अब तीसरे पॉइंट में भाई साहब इन्होंने, अब छोड़ो क्या बोलूं, इन्होंने दो परसेंटेज को माइनस कर दिया, मतलब 6% और एक कौन सा 5% को माइनस करके 1। भाई जब ये निकल गया, ये निकल गया, इन दोनों को माइनस करना, जबरदस्ती यहां क्यों माइनस करके दिखा रहे हो? उसकी वजह से आंसर डिफर होगा, आना ही चाहिए, क्योंकि यहाँ 6 महीने का इंटरेस्ट है, यहाँ 181 डेज का, दोनों को ये अलग आएगा, ये अलग आएगा। और यहाँ आपने सिक्स माइनस फाइव करके दिखाया तो इनटू में क्या किया, सिक्स बाई ट्वेल्व तो गलत है, one eighty one divided by three sixty तो भी गलत है, क्योंकि यहाँ 6 महीने का, यहाँ 181, इन दोनों को माइनस करना था। ठीक है सर, जिन्होंने किया होगा ना उनको बात समझ में आ गई होगी मैं क्या बोलना चाहता हूँ। क्वेश्चन नंबर 2 ए तो कोई नहीं छुपाया, कोई भी नहीं छुपाया, मतलब, मतलब कॉन्सेप्ट भयानक टाइप का खराब है, बोलना पड़ा मजबूरी। क्यों नहीं छुपा? इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी? कुछ नहीं था, स्वैप लॉस नहीं, स्वैप गेन हो रहा था। एक, एक आध स्टूडेंट ने निकाला है स्वैप लॉस, भाई साहब स्वैप गेन अमाउंट सही निकाला पर स्वैप लॉस लिख दिया, स्वैप गेन। और स्वैप गेन क्या पास आउट करेंगे नहीं करेंगे, ओवरड्यू वाला है। यार इस क्वेश्चन को तो कोई, कोई स्टूडेंट नहीं कर पाया। क्वेश्चन नंबर 2 भी आसान क्वेश्चन था, हर बच्चे ने अटेम्प्ट किया, इसमें कोई शिकायत नहीं है। अच्छा क्वेश्चन सर, इसमें ज-, कुछ गलतियां हुई थी कि बच्चों से, बच्चों से इस क्वेश्चन में जनरली कोई गलती नहीं, एक गलती हुई थी, वो समझा दूं मैं आपको, वो समझा दूं जो ब-, एक ऐसे एक आध स्टूडेंट नहीं बहुत। देखो आ, आ, सर हमें रेट निकालना था, यस, क्योंकि रेट एक ये दिया था, एक ये दिया था, तो सर कुछ बच्चों ने रुपीस पर ये निकाला है और कुछ बच्चों ने ये पर रुपीस निकालना है। तो सर क्या ये दोनों ही सही है? आप ऐसे भी निकाल के भी कर सकते, ऐसे निकाल के कर सकते हो, कोई समस्या नहीं। पर यार अगर ये क्वेश्चन चार पांच बार फिर सुनना सुनना बेटे, कॉन्सेप्चुअल सब सही है, मैं मना नहीं कर रहा हूं कि आपको, मैं आपके नॉलेज पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगा रहा हूं, आपको आता है, सब आता है। पर मैं आपसे एक बात बोल रहा हूं, जब इंस्टीट्यूट ने चार बार ये क्वेश्चन आया हुआ, चारों बार रुपीस पर ये निकाला है, चारों बार रुपीस पर येन निकाला। तो आप जबरदस्ती एक्स्ट्रा क्यों कर रहे हो यार, आप क्यों येन पर रुपीस निकाल रहे हो? मैंने भी करवाया हूँ क्वेश्चन, मैंने भी रुपीस पर येन ही निकाला। और बच्चे मुझसे बोलते सर हम येन पर रुपीस, सर आप तो रटवा रहे हो। भाई साहब अगर चार बार ये क्वेश्चन आया तो भाई एक बात आपको इस समझने में क्या दिक्कत है कि आपको रुपीस पर येन से क्वेश्चन करना है, खत्म। एक दो बच्चों ने ऐसे किया है, मैंने नंबर पूरे दिए, मुझे नहीं मालूम कि इंस्टीट्यूट नंबर देगा कि नहीं देगा, और क्योंकि कॉन्सेप्चुअल सही था, पर मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से इस क्वेश्चन को ऐसे करो, ठीक है। ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर टू सी में टू सी लगभग सभी लोगों का सही है। आ, थोड़ा सा ना दिक्कत क्या मालूम है, चार नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा लिखा करो यार, लिखते नहीं है बच्चे, बच्चों को ऐसा लगता है हमने कैलकुलेटर चला लिया, आंसर थर्टी सेवन, आंसर बस फिफ्टी सेवन प्रॉफिट, बस थोड़ा सा लिखा करो। और कुछ बच्चों ने तो एक्स्ट्रा दिमाग कर, भाई मैं बस इतना पूछ रहा हूं कि अगर रेट तीन सौ पचास हो जाए तो बताइए प्रॉफिट होगा कि लॉस। कुछ बच्चों ने एक पॉइंट और लिखा, मान लो बोले रेट फाइव हंड्रेड का फाइव हंड्रेड ही रहता है तो वो प्रॉफिट लॉस क्यों कर रहे हो एक्स्ट्रा? मैं मांग कहां रहा हूं कि रेट फाइव हंड्रेड होता है, फाइव हंड्रेड ही रहेगा तो क्या प्रॉफिट होगा? मैंने नहीं मांगा, मैंने बस इतना मांगा कि तीन सौ पचास होगा तो क्या होगा, बस। ठीक है सर, बाकी इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया क्योंकि ये इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट किया है बच्चों ने, आ, बहुत सारे बच्चों ने अटेम्प्ट किया। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ये इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का क्वेश्चन है, तो मेरे ख्याल से इसमें दिक्कत नहीं हुई है किसी भी बच्चों को। एफ, अच्छा इसमें दिक्कत क्या है, इसमें एक दिक्कत हो रही, अधिकतर बच्चों ने जो फॉरवर्ड है ना, फॉरवर्ड नेट सेटलमेंट एफआरए क्या क्वेश्चन, एफआरए में इन्होंने प्रेजेंट वैल्यू निकाला, प्रेजेंट वैल्यू यहां लिखा वो जो डिफरेंस है, और यहां क्या है डिवाइडेड बाय प्रेजेंट वैल्यू। मैंने आपको बताया सर, आप ही तो बोलते हैं एफआरए में प्रेजेंट जो सेटलमेंट होगा वो डिफरेंस का प्रेजेंट वैल्यू होगा। हाँ, लेकिन वो क्वेश्चन अलग है, ये क्वेश्चन अलग है भाई साहब। मैंने आपको बताया कि इसमें प्रेजेंट वैल्यू नहीं करना, और क्वेश्चन समझाया था तो भी बताया था कि इसमें प्रेजेंट वैल्यू नहीं करना है करके। आपने सर हमने प्रेजेंट वैल्यू किया तो कौन सा गुनाह किया? कोई गुनाह नहीं किया। क्या हमको पूरे नंबर मिलने चाहिए? मिलना चाहिए, पर नहीं मिलेंगे, आईसीएआई नहीं देगा। प्लीज जो क्वेश्चन जिसमें मैंने बताया भी कि क्या अंतर है, किसमें क्या करना है, ये सब क्लास में बताया, तो प्लीज ये गलती मत कीजिए, प्रेजेंट वैल्यू मत निकालना नेट सेटलमेंट पे इस टाइप के क्वेश्चन में जहां हेजिंग वेजिंग का पूछी। बाकी ठीक था।
सर इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है जिसने नहीं बनाया, उसके बावजूद भी 50% लोगों ने गलती किया इस क्वेश्चन में। गलती क्या किया सुनना, सुन लो ध्यान से, Discussion नहीं करना है, पर इस पॉइंट में गलती किया। बोले पे करना है after 3 month with interest 5% per annum, agree. इसका मतलब क्या होता है सर, सामने वाली पार्टी को 1,35,000 देना है, कब, 3 महीने बाद, विथ इंटरेस्ट देना है। तो होना क्या चाहिए था कि सामने वाली पार्टी को 1,35,000 देना है, 5% तो 3 महीने का रेट देख लेते हैं, five into three by twelve divided by hundred plus one point zero one point zero one two five into one lakh thirty five thousand, तो sir one three double six eight seven point five zero into forward rate payment करना है ना, तो हम कितने के हिसाब से करेंगे, 48.83। तो सर ये आ गया six six seven four four five zero या फाइव वन ले लेना, ठीक है, six six seven four four five one. Sir इस क्वेश्चन में किसी बच्चे से गलती हो सकती है, मैं बोल रहा हूँ 50% बच्चों ने गलती किया। तो उन्होंने ग-, गलती क्या किया, उन्होंने क्या किया, सुनना ध्यान से बेटे, बड़े काम की चीज है। उन्होंने क्या किया, सबसे पहले कितना है 1,35,000 को मल्टीप्लाई किया 48.83 से, one lakh thirty five thousand into forty eight point eight three, तो ये आ गया इनका 6592050। इस पे फिर उन्होंने 5% ऐड किया into five percent into three by twelve, तो सर ये आ गया 82401 प्लस 6592050, तो सर ये आ गया 6674451। अब उनका कहना है कि सर आंसर तो एक ही है ना, आपको क्या समस्या हो रही चेक करने में, मुझे कोई समस्या नहीं है, लॉजिकली देखो क्या हो रहा है। यहां बाद में ब्याज क्यों प्लस किया भाई, आप क्या 1,35,000 का पेमेंट कर रहे हो? नहीं, आप सामने वाली जो यूएस पार्टी है उसको इंटरेस्ट दे रहे हो ना, आप रुपीज में क्यों इंटरेस्ट जोड़ रहे हो? आपको सबसे पहले डॉलर में इंटरेस्ट जोड़ना चाहिए और उसको मल्टीप्लाई करना चाहिए। लॉजिकली ये सही है, ये गलत है, गलत। आप बाद में इंटरेस्ट जोड़ रहे हो, इसका मतलब ऐसा लग रहा है कि आपने पहले डॉलर खरीदा 1,35,000 और उस पे जो रुपया लग रहा है उस पे आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो। लॉजिकली गलत है, आंसर मैच हो रहा, बहुत अच्छी बात है।
और अगर आईसीएआई पूरे नंबर देता तो बहुत है, अगर आईसीएआई इसको काट देता है ना तो आप ये बोलने लायक नहीं रहोगे कि सर हमने तो, हमारा तो आंसर मैच होगा। सर वैसे भी आईसीएआई सही क्वेश्चन को भी काट देता तो हम कहाँ कुछ बोलते हैं। हाँ, पर प्लीज इस पे थोड़ा सा ध्यान, थोड़ा सा सोचना यार, अभी यहाँ मैं बहुत ज़्यादा समझा नहीं सकता, ठीक है। चल रहा हूँ आगे। इस क्वेश्चन को सभी ने अटेम्प्ट अच्छे से किया, पर दिक्कत क्या है सीए वाले बच्चों में लिखने की प्रॉब्लम है यार, मतलब लिखते नहीं है। कैलकुलेटर चलाया, आंसर लाया, खत्म। आप लिख लेना, लिखो यार, लिखो प्लीज, थोड़ा तो लिखो, पैराग्राफ तो लिखो, प्रोसेस तो लिखो। प्रोसेस ही नहीं लिखते कि यार आर्बिट्रेज आ गया, आर्बिट्रेज कैसे आया, एफ निकाला और उसको 2028 से माइनस, माइनस कर दिया, बोले ये आर्बिट्रेज। भाई ऐसे मत करो, लिखो कि हम बोरो करेंगे, क्या करेंगे, सब लिखना पड़ेगा यार, नंबर ऐसे नहीं मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर ए, ये क्वेश्चन आपसे होना चाहिए था, बच्चों ने किया इस क्वेश्चन को और अच्छे से अटेम्प्ट किया। मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन में आप कुछ समझाने वाला या कुछ गलतियां हुई होगी, कोई गलतियां नहीं थी इसमें। क्वेश्चन नंबर फोर बी, इसमें जो मेरा सजेस्टेड है, मैंने जो सज-, उसमें मुझसे गलती हुई थी, मैंने डिवाइडेड बाय बेस में कुछ 99 कर दिया था, वो बेस 100 होगा, इसका आंसर जो करेक्ट है वो 2.2 है शायद। बच्चों ने सही किया, सभी बच्चों के आंसर सही हैं, इस क्वेश्चन में किसी को कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। हालांकि मेरे सजेस्टेड में थोड़ा सा आंसर चेंज है, तो वो आप देख लेना, आप मैनेज कर लोगे मुझे आंसर, ठीक है जी। तो क्वेश्चन नंबर फोर सी बहुत ही आसान क्वेश्चन था। क्या किसी ज़्यादातर गलतियां क्या हुई? ज़्यादातर गलतियां नहीं हुई, और जिनकी गलतियां हुई वो पूरी ही गलतियां थी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में समझाने के लिए कुछ ऐसा नहीं है कि मैं आपको बताऊं। आगे चले जी। सर क्वेश्चन नंबर फाइव ए मुझसे गलत क्वेश्चन दे दिया गया था। अच्छा सर, एक्चुअली इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट की ज़रूरत पड़ती है और यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट मिसिंग था। ऐसा होगा नहीं एग्जाम में, मुझे नहीं लगता, और ऐसा होगा ही नहीं। मनी मार्केट में बिना रेट ऑफ इंटरेस्ट के काम हो ही नहीं सकता। तो अगर मैं कहूँ कि उस पर मैंने सभी को बोनस नंबर दिया है, हालांकि मुझसे गलतियाँ थी, क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट होना चाहिए था। पर दुख इस बात का कि करेंसी ऑप्शन में प्रीमियम अमाउंट कोई नहीं निकाल पाया। क्यों नहीं कर पाए भाई? क्या ऐसा क्वेश्चन है किया ना जाने, एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं है जिसने प्रीमियम सही निकाला हो। सजेस्टेड है, चेक कर लेना। क्यों ऐसी गलतियां हुई मुझे नहीं मालूम। हालांकि करेंसी ऑप्शन इंपॉर्टेंट है, प्रीमियम अमाउंट क्यों नहीं निकाल पा रहे हो?
खैर चल रहा है हम आगे। क्वेश्चन नंबर फाइव भी तो इतना आसान क्वेश्चन था, इतना आसान क्वेश्चन सर देख लो सजेस्टेड, विश्वास नहीं हो रहा। और 90% बच्चे अटेम्प्ट नहीं कर पाए और पता नहीं अटेम्प्ट किया तो कहाँ चले गए यार। प्रीमियम ऑन डॉलर और एक्सेट्रा प्रीमियम ऑन पाउंड नहीं करो भाई, बिल्कुल आसान तरीके से हो सकता था क्वेश्चन को, क्यों इतना लंबा खींच गए? मतलब वो इंटरेस्ट रेट डिफरेंस पे पहुँच गए, आर कवर्ड इंटरेस्ट पे पहुँच गए, आईआरपी यूज कर रहे हैं भाई, है आईआरपी का क्वेश्चन पर इतना बुरी तरीके से आईआरपी यूज कर रहे हैं पहले ही पॉइंट में। पहला पॉइंट तो बड़ा आसान था, कहाँ इन्वेस्ट करें, इसके लिए आईआरपी। चलो ठीक है, रजिस्टर्ड देखो। फाइव सी सभी बच्चों ने अटेम्प्ट किया। और डायग्राम वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है, कुछ बच्चों ने डायग्राम भी बनाया, ठीक है बनाया तो अच्छी, पर बिना बनाए भी आसानी से हो जाता। क्वेश्चन नंबर सिक्स ए, काश मैं ये बोल पाता कि इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन नहीं है हमारे आईसीआई का, लेकिन है, उसके बावजूद भी नहीं कर पाए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट, क्यों पता नहीं। ये क्वेश्चन सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑप्शन का क्वेश्चन था, कुछ लोगों ने इसको फ्यूचर में घुस गए, फ्यूचर अलग है भाई, ऑप्शन अलग है। सजेस्टेड आपके पास सर, आ, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है भाई, ठीक है सर। सिक्स बी, सिक्स बी सभी का आंसर गलत, जिन्होंने भी बनाया गलत बनाया। और अगर मार्जिन का क्वेश्चन नहीं बना पा रहे हो तो फिर कैसे होगा यार? मार्जिन का गलती क्या हुई? गलतियाँ ये हुई क्योंकि चौदह कॉन्ट्रैक्ट है, चौदह लॉट है और एक हजार पर लॉट है, तो इनिशियल मार्जिन कितना हो गया इतना मुझे समझाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। दूसरा सबसे बड़ी गलती, सबसे बड़ी गलती सुनो, मैंने क्या लिखा है, मैंने ये लिखा था कि बुलिस है, बुलिस किस पर? On dollar. Bullish on dollar मतलब सर डॉलर के बढ़ने पे बैटिंग करने वाले, हमको ऐसा लग रहा है डॉलर बढ़ने वाला है तो हम कौन सा पोजीशन लेंगे सर? लॉन्ग पोजीशन। किस पर सर? लॉन्ग पोजीशन लेंगे ऑन डॉलर पर। सर जी रेट मैंने दिया है पाउंड का, तो आपको पाउंड के विषय में सोचना पड़ेगा ना, पर आपको जो बैटिंग करनी थी यहाँ वो लेना था शॉर्ट पोजीशन, किस पे? On pound. बहुत सारे बच्चों ने बनाने की कोशिश किया लेकिन वो अपसाइड बैटिंग के चक्कर में चले गए, लॉन्ग पोजीशन, जबकि है एक्चुअल में कौन सा कम होगा तो फायदा होगा, क्योंकि यहाँ रेट पाउंड्स का दिया है तो आपको पाउंड के विषय में सोचना पड़ेगा। अच्छा क्वेश्चन था सर, मार्जिन का क्वेश्चन नहीं बना पाए बच्चे, विश्वास नहीं होता, ठीक है। सिक्स सी सिक्स सी मेरे ख्याल से सभी ने बनाया, बस क्वेश्चन कोशिश करो यार। अच्छा ये रिटर्न लिखा है भाई, कुछ बच्चों ने ना यहाँ लॉस लिख दिया, यहाँ लॉस क्या, यहाँ तो प्रॉफिट होगा ना, फिर ये वाला पार्ट सही किया, इसमें गलती किया बच्चों ने। ये ऑप्शन राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू, ये ऑप्शन बॉट लिखा है, यहाँ ऑप्शन बायर है, यहाँ ऑप्शन राइटर है आप, तो ऑप्शन राइटर में जो प्रीमियम मिला वो फायदा था कुछ बच्चों को, हालाँकि ऑप्शन लैप्स है। खैर मैं अब यहाँ क्यों डिटेल में Discussion करूँ, ठीक है। आ, पेपर प्रेजेंटेशन अच्छा था, सभी बच्चों का प्रेजेंटेशन अच्छा था। इस क्वेश्चन की भी मैं बात करूं, लिखिए लिखिए, आप सीधा एक फिगर लिख दिया, दूसरा फिगर लिख दिया, माइनस करके आंसर एक लाइन में खत्म, सही है आंसर, नंबर कैसे मिले, थोड़ा तो लिखो, ठीक है जी। आ, तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, टेस्ट पेपर जिनको नहीं मिले प्लीज वो मैसेज नहीं करेंगे। इस वीक में दोनों ही टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन, सॉल्यूशन तो मैं दे ही दूँगा, आ, आपका आंसर शीट चेक करके मैं आपको आंसर शीट चेक करने से मुझे पता तो लग पा रहा है कि क्या गलतियाँ हो रही है आप लोगों से, अच्छा लगा, पर इन गलतियों से सीखोगे, ठीक है जी। दूसरा, आपको चार्ट्स और उस पे जो आ रहा है वो इसी वीक मिल जाएगा, उस पे भी तैयारी चल रही है, उस पे भी वीडियो बन रहा है, एक बार वीडियो बन जाते चार्ट्स के साथ तो वो सब के सब आपको मिल जाएगा, ठीक है। तीसरा, सब पोर्टफोलियो और म्यूचुअल फंड का टेस्ट नहीं लूंगा सर, क्यों? अब मैं लूंगा तो पूरा कंप्लीट टेस्ट लूंगा, और मेरी कोशिश रहेगी कम से कम चार पेपर तो मुझे लेना चाहिए, तीन से चार चेक करना, मैं पक्का चेक करूंगा, ये तो मेरी जिम्मेदारी है। मैं आज का टेस्ट नहीं लेने की एक वजह ये भी कि मुझसे टेस्ट पेपर चेक नहीं हो पाए थे, कोई बात नहीं, इस वीक हो जाएंगे, मैं इस वीक पूरे टेस्ट पेपर आपको प्रोवाइड कर दूंगा, चार्ट्स भी इस वीक आ जाएंगे। तो बस इन्हीं बातों का ध्यान रखना। और होता है किसी को कम नंबर मिला, पर पेपर दिया ना, इससे टेस्ट दिया ना, इससे अच्छी बात हो ही नहीं सकती। बस देते जाओ यार, टेस्ट निकलेगा, अटेम्प्ट हंड्रेड परसेंट निकलेगा, ठीक है। टेस्ट दीजिए, मैं आपको लिख के देता हूँ, अटेम्प्ट निकलेगा, निकलेगा आपका, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट का जो डेट सर आप अनाउंसमेंट करोगे पक्का, आपको मैं अ, अभी एक दो दिन में अनाउंसमेंट कर दूंगा, जो टोटल कंप्लीट टेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, और कम से कम एक नहीं तीन चार टेस्ट लूंगा, तो आइडिया भी होगा आपको, मजा भी आएगा, थ्योरी भी रहेगा उसमें, सब कुछ रहेगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye.